आज हम पढ़ेंगे a ka uccharan. a ka uccharan अ होता है, आ होता है, अ होता है, ए होता है, ऐ और ए। लेकिन कब, कहाँ, किस तरह से इसका उच्चारण किया जाए, ये आज हम जानेंगे। यूं तो हम सब जानते हैं ए English Alphabet का पहला लेटर है। आइए देखते हैं ये का कहाँ पे कैसे प्रोनाउंसिएशन करते हैं। यदि दो कॉन्सोनेंट्स के बीच ए आए तो ए को ऐ की मात्रा से पढ़ते हैं, जैसे bed, cat, dam, fat, jam, bag. यहाँ पर देखिए दो कॉन्सोनेंट्स के बीच में ए है, इसलिए ए की मात्रा की तरह यूज कर रहे हैं ए को। जब वर्ड के लास्ट में ई आए और ई से पहले एक कॉन्सोनेंट से पहले ए आए तो ई को ए की मात्रा से पढ़ते हैं, जैसे name, game, wake, date, hate, race. देखिए इसमें लास्ट में ई है, उसके पहले कॉन्सोनेंट है, उसके पहले ए आया है तो ए की मात्रा की तरह यूज कर रहे हैं। और जब ए के बाद वाई आए तो ए को ए की मात्रा से पढ़ते हैं, जैसे डे, रे, से, ले, पे, वे। और तो और जब ए के बाद आर आए तो ए को आ की मात्रा से पढ़ते हैं, जैसे car, far, art, park, part, arm. देखिए यहाँ पर आर के पहले वॉवेल है, इसलिए पढ़ते वक्त आर को हम साइलेंट कर देते हैं। और जब ए के बाद आई आए तो ए को ए की मात्रा से पढ़ते हैं, जैसे rain, main, fail, bell, tail. यहाँ पर देखिए ए की मात्रा की तरह ए का यूज कर रहे हैं। जब ए के बाद I R आए तो ए को ए से पढ़ते हैं, जैसे एयर, फेयर, हेयर, पेयर। यहाँ पे आर साइलेंट हो जा रहा है क्योंकि आर के पहले वावेल यानी कि आई है। जब ए के बाद आर ई आए तब भी ए को ए से पढ़ते हैं, जैसे dare, fair, mare, share, rare. और जब ए के बाद एल आए तो ए को औ से पढ़ते हैं, जैसे ball, call, hall, tall, wall. और जब ए के बाद यू आए तो भी ए को औ से पढ़ते हैं, जैसे कॉट, डॉटर, कॉज। और जब वर्ड के लास्ट में ए आर, ए एल या ए एन आए तो ए को अ से पढ़ते हैं, जैसे रेगुलर, इंडियन, प्रिंसिपल। अगर आप चैनल पर नए हों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। अगली वीडियो में हम इसी तरीके से बी से रिलेटेड जानकारी देंगे कि बी का कहाँ पे कैसे यूज होता है। धन्यवाद।